Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आज मैं फिर एक नई जानकारी भरी वीडियो के साथ आपके पास आ गया हूं, जिसमें आज आपको अपने सुपर कॉइन के थ्रू एक डोमिनोज का वाउचर परचेज करके दोस्तों दिखाने वाला हूं। इसके लिए मैंने सबसे पहले अपना फ्लिपकार्ट का ऐप ओपन कर लिया अपने मोबाइल से, जस्ट कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। ओपन करने के बाद ही आपके सामने ये जस्ट सुपर कॉइन का ऑप्शन यहाँ पे आपको शो कर जाता है। अगर आपको यहाँ पे शो नहीं कर रहा है तो इस सेक्शन में आप अकाउंट का जो आपको ऑप्शन शो कर रहा है, अकाउंट वाले ऑप्शन पर आपको आ जाना है। और यहाँ पे आप ऊपर में देखेंगे दाईं ओर 365 जो मेरा दिख रहा है और सुपर कॉइन का जो मेरे को लोगो दिख रहा है, ये मेरा सुपर कॉइन बैलेंस है यहाँ पे 365। मैं इस पर क्लिक कर दूंगा दोस्तों। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आप देखेंगे कुछ इस प्रकार का इंटरफेस हमारे सामने शो करता है। इसमें हमें थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना है। इसमें बहुत प्रकार के रिवॉर्ड्स हैं, आप चेक कर सकते हैं। जैसे कि मैं आज आपको दिखाने वाला हूँ अपना जो रिवॉर्ड है वो मैं डोमिनोज का एक वाउचर परचेज करने वाला हूँ। तो इसके लिए हमें रिवार्ड फॉर फूडीज, ये जो आप सेक्शन देख रहे हैं, हमें इस वाले सेक्शन में ही आना है। रिवार्ड फॉर फूडीज, हमें इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। जैसे ही हम इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं, हमारे सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाता है, जहां पे हमें जो भी यहाँ वाउचर्स होते हैं फूडीज वाले, मतलब जो भी आपके रेस्टोरेंट्स या आउटलेट्स होते हैं, उनके आपको यहाँ पे वाउचर शो करने लग जाता है। अब यहाँ पे जो भी आपको वाउचर परचेज करना होता है वो आप यहाँ पे सिलेक्ट कर लेते हैं। आपको जानकारी के लिए बता दूं, पहले यहाँ पे एक बाउंडेशन थी कि आप एक बार एक दिन में एक ही वाउचर परचेज कर सकते हैं, कई वाउचर पे ऐसा था, लेकिन अब बहुत से वाउचर पे ऐसा हो गया कि अब आप एक दिन में एक से ज़्यादा वाउचर भी परचेज कर सकते हैं। तो मैं आज यहाँ पे डोमिनोज का वाउचर परचेज करने वाला हूँ, इसीलिए मैं ऊपर सर्च कर देता हूँ। जैसे ही मैं डोमिनोज सर्च करता हूँ, ऊपर आप देख पा रहे हैं यहाँ पे डोमिनोज के जो भी वाउचर्स थे, यहाँ पे मेरे को सारे वाउचर्स डोमिनोज के शो कर रहे हैं दोस्तों। तो मैं यहाँ पे आज जो डोमिनोज का वाउचर परचेज करने वाला था वो था हमारा 499। मैं इस पर इस पर क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद देखिए रीड मोर डिटेल, मैं इसकी डिटेल्स भी देखना चाहूँगा कि क्या कैसे हमें यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए हम इसे मल्टीपल टाइम भी यूज कर सकते हैं। इसमें एक और टर्म एंड कंडीशन जुड़ गई है। पहले यह था कि आप एक वाउचर को एक ही बार में यूज करते थे, अब आप ऐसा भी कर सकते हैं, आप एक वाउचर को परचेज करके उसे दो बार या तीन बार, जितने बार आप चाहें उसे यूज कर सकते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है इसके लिए कि आप इसे multiple time till hundred percent of the amount utilise, मतलब आप जब तक आपका पूरा जो अमाउंट है वाउचर का अमाउंट खत्म नहीं हो जाता तब तक आप अपना वाउचर यूज कर सकते हैं। एक सिंगल वाउचर को आप कई बार इस्तेमाल कर सकते हैं जब तक उसमें उसका बैलेंस अवेलेबल होगा। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे ये चीज़ें देख ली हैं, इसमें आप एक से ज़्यादा वाउचर भी परचेज कर सकते हैं सिंगल डे में भी। तो मैंने इसकी टर्म एंड कंडीशन मेरे को पहले से मालूम थी, वाउचर की वैलिडिटी 180 डेज़ की है, ये आप ध्यान रखें, ये नहीं कि वाउचर परचेज कर लिया फिर भूल जाए, तो उस पर भी आपको याद रखना है दोस्तों। यहाँ पे आप देखिए, मैं इस पे नीचे जो आपको ऑप्शन दिख रहा है claim now using 250 coin plus 249 rupees. तो दोस्तों यहाँ पे जो मेरे को 250 कॉइन्स मेरे यहाँ पे जाएंगे और दो सौ उनचास रुपए। दोस्तों ये जो यहाँ पे कॉइन्स यूज करने की एक, अ, वो है स्कीम, यहाँ पे आप हमेशा बदलती रहती है। ऐसा नहीं है कि हमेशा आपको ऐसा ही शो करता है। कभी कभार यहाँ पे ये हो जाता है कि आप एक ही दिन में ज़्यादा भी परचेज, मतलब पूरा कॉइन के थ्रू भी परचेज कर सकते हैं। कई बार यहाँ पे आ जाता है कि आप कुछ कॉइन और कुछ रुपए के थ्रू परचेज कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे इसे क्लेम नाउ पे क्लिक कर देता हूँ दोस्तों। क्लिक करने के बाद आप दोस्तों देखेंगे हमारे सामने पेमेंट का मेथड सीधा सामने ओपन हो जाता है, क्योंकि यहाँ पे लिखा हुआ है हमें टू फोर्टी नाइन रुपीज़ पेमेंट करनी पड़ेगी। तो दोस्तों इसके लिए आपको बता दूं, मैं सबसे ज़्यादा आपको प्रेफर करूंगा आप इसमें अपना डेबिट कार्ड के थ्रू ही पेमेंट करें, क्योंकि दोस्तों इसमें आप यूपीआई करते हैं तो अक्सर यूपीआई मैंने इसमें फेल्ड देखा है, मैंने तीन से चार बार एक्सपीरियंस किया है, इसीलिए आपको मैं एडवाइस कर रहा हूँ आप कोशिश करें डेबिट कार्ड से ही करें। मैं यहाँ पे क्रेडिट डेबिट कार्ड सिलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पे कंटिन्यू पर क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद आपका जो भी कार्ड डिटेल है आपको यहाँ पर एंटर कर लेना है दोस्तों। तो मैं अपना कार्ड डिटेल यहाँ पे एंटर कर लेता हूँ। कार्ड डिटेल दोस्तों एंटर करने के बाद यहाँ पे जो भी उसका मंथ है तो मैं यहाँ पे मंथ सिलेक्ट कर लेता हूँ। मंथ सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पे ईयर सिलेक्ट कर लेते हैं इनका। ईयर सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों सी वी वी जो आपका कोड है वो मैंने यहाँ तीनों चीज़ें अपनी एंटर कर ली हैं। इसके बाद पे टू फोर नाइन मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद एक सिक्योरिटी रीजन की वजह से आ जाता है, आप सिक्योर कार्ड करता है, मैं भी लेटर में इसे हटा दिया, मैंने यहाँ पे प्रोसीड कर दिया दोस्तों। जैसे कि आप देख पा रहे हैं मेरे को यहाँ पे प्रोसीड होने के बाद मेरा एक ओटीपी रिसीव हो गया था। यहाँ पे ओटीपी मैं कॉपी करके इसमें पेस्ट कर देता हूँ। पेस्ट करने के बाद मैं सबमिट वाले ऑप्शन पर ही क्लिक कर दूंगा। जैसे ही मैं सबमिट पर क्लिक करूंगा दोस्तों मेरा यहाँ पे बैलेंस मेरे अकाउंट से डिडक्ट हो जाएगा यहाँ पे, लेकिन मेरे को ये वाउचर जो है वो इन प्रोग्रेस में शो करेगा। दोस्तों आपने देखा मैंने छः बज के तीस मिनट पे वाउचर परचेज किया है और अभी मेरे को इन प्रोग्रेस में यहाँ पर दिखा रहा है। मैं आपको इसकी टाइमिंग भी बताने वाला हूँ, क्योंकि जब आप पूरे कॉइन के थ्रू परचेज करते हैं तो आपको ऑन टाइम आपका वाउचर शो कर जाता है, लेकिन आप जब वाउचर के साथ साथ कुछ रुपए का इस्तेमाल करते हैं तो उसमें आपको कुछ समय लेता है। तो इसके लिए आपको थोड़ा सा इंतजार करना होगा। मैं आपको इसमें टाइम भी दिखा दूंगा कि कितने टाइम पे हमें यूज कर सकते हैं। यहाँ पे देख रहे हैं मेरा डेट 26 जनवरी 2023। अब मेरा यहाँ पे अमाउंट डेबिटेड 250, मेरा सुपर कॉइन है प्लस 249, मतलब डेबिटेड आपको यहाँ पे दिखा रहा है, इसका मतलब आपका पैसा कटा है, इनको पता है। तो इसके लिए अब आपको थोड़ी देर वेट करना है। जो आपका स्टेटस इन प्रोग्रेस में आ रहा है यहाँ पे आपका वाउचर कोड भी शो करने लग जाएगा। तो दोस्तों लगभग मैं 15 मिनट बाद दोबारा से मैंने अपना फ्लिपकार्ट ऐप ओपन कर लिया। ओपन करने के बाद मैं यहाँ से अकाउंट वाले सेक्शन में आ गया। अकाउंट पे आने के बाद फिर से मुझे अपने वाउचर वाला जो मेरा सुपर कॉइन वाला जो ऑप्शन है उस पर मेरे को क्लिक कर लेना है। सुपर कॉइन वाले सेक्शन जैसे मैं क्लिक करता हूँ उसके लेफ्ट साइड में आप देखेंगे एक, एक रिवार्ड वाला जो बॉक्स आपको शो कर रहा है जिसमें 19 लिखा हुआ है, तो रिवार्ड वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करते हैं आपके सामने ये वाउचर शो कर जाता है जो मैंने आज परचेज किया है। मैं इस पर क्लिक करता हूं और आपको दिखा देता हूं। दोस्तों देख रहे हैं क्लेम्ड ऑन 26।
जनवरी। दोस्तों ये मैंने वाउचर आज ही परचेज किया, जो मैं आपको वीडियो बना के अपडेट कर रहा हूँ। इसके बाद देखेंगे आप दोस्तों, इसको मेरे को अमाउंट डेबिटेड जो मेरा दिखा रहा था वही सेम चीज़ है, ट्रांजैक्शन आईडी आप मिला सकते हैं। तो दोस्तों ये मेरे को लगभग परचेज करने के बाद 10 से 15 मिनट में अपडेट हुआ है। ये जानकारी दोस्तों आपको कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। इस जानकारी से आपको थोड़ी सी मदद मिली हो तो हमारे चैनल को कर देना सब्सक्राइब, क्योंकि इस प्रकार की जानकारी भर वीडियो हम आपके लिए लाते रहते हैं। धन्यवाद।